पहरे जो है कि विजली नेरान के कारण होनों को बहुत दिक्कत होती थी, लेकिन अब विजली आजाने के बाद यह सोविए सुविधान हो गई कि बचे लोग पढ़ते हैं, और शान हम लोग है, कि पांपिंग सेट में विजली के चलते हम लोग को सुविधान हो पटवन की बहुत से उज़ा हम लोग को हो रहे हैं अब जो सरकार हम लोग को बहुत अच्छा वास्तादी है कि घर घर लाइन बिजली दे दिया है तो अब इस सब लोग को मतलब सब चिसका फाइदा दिया और हम राप चालों की अब बेजली में परकी है अब सरे चिसका सुष्ताव मिली यह लेकर हम लोग को सब तरफे सरकार को धनेवाद देते हैं बिजली के कारण बहुत सारा परशानी था जिससे की लोग गाउं छोड़कर बाहर कमाने जाते थे और आज हमारे गाउं में बिजली आ जाने से बैपार्क भी बढ़ा है जैसे की दुकाने बढ़ी है बाजार में अच्छी भीड़ होने लगी है जिससे सारे बैपारी जनकूस है तो अभी जो है बिजली आया है पहे नहीं था तो मेरा जो बच्चा बहुत अंधेरा में पड़ रहा था अभी जो बिजली लाइन आया गए तो अच्छा से अभी पढ़ाई हो रही है तब बहुत खुश बहुत हम खुश लगा सर मेरा नाम मीना देवी है मैं सीसे परखंड ग्राम चारदा से हूँ पंचायद भी चारदा है मेरा गाउ में बिजली आया हुआ है बिजली समलो को बहुत लाब होता है बॉल्ब जलाते हैं मोबाईल चार्ज करते हैं और बच्चे पढ़ते भी हैं और लगता है कि अब अरिदेवी और हमर गाउ कर नाम लठ दाग पोस्ट चरदा थाना सिसे और थी हमरे कर जे लाइन लाइन कर हमरे कर विवस्ता हुआ थे टीबी देखा थी पांखा चला थी मोबाईल चार्ज कर थी चोवा मन पढ़ा था लिखा था खाना बन रहा है लाइट में और क्या है र गाउ हमर कुमार डुगी जीला हमर हम पश्चमी सिंभू हमर गाउ में पहले बिजली पानी के सुगधा नहीं हलों टीबी भी नहीं देखे पारा हुआ हर तरह से लाइन के चलते हमनी बंची था लिएट सरकार के बहुत-बहुत धन बाद कि हमर गाउ में लाइन हों तो जाई जाई जाई